Students, welcome to our channel Ajay sir commerce classes. बेटा आज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं इंश्योरेंस पर एक बिल्कुल स्पेशल वीडियो, और ये वीडियो है हमारे लिए इंश्योरेंस में जनरल इंश्योरेंस। इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको लाइफ इंश्योरेंस के बारे में बताया, उससे पिछली वीडियो में मैंने आपको इंश्योरेंस की टोटल डिटेल समझाई, और आज मैं ले रहा हूं आपके लिए जनरल इंश्योरेंस। अब ये जनरल इंश्योरेंस है क्या? मैं लाइफ के अलावा <laughs> लाइफ है ना, तो लाइफ को छोड़ दीजिए, तो लाइफ के अलावा जो बचा वो सब इंश्योरेंस हमारे जर्नल में ही आते हैं। आप किसी भी चीज का इंश्योरेंस कह दीजिए, वो सभी इंश्योरेंस जर्नल हैं। अब उस इंश्योरेंस में भी कुछ बेसिक हैं भाई, स्पेशल स्पेशल है अलग अलग, जैसे कि मैराइन हुआ, हेल्थ हुआ, भाई मैराइन हुआ, हेल्थ हुआ, लाइफ हुआ, फायर हुआ, लाइफ तो अलग हो गया, फायर हुआ। अब जितने भी बहुत सारे इंश्योरेंस हैं उनको मैंने अलग अदर में लिख दिया। अब किसी भी चीज का इंश्योरेंस हो सकता है, ये बात मैं आपको लगातार बताते हुए आ रहा हूं। यानी जिसमें भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट हो सकता है, जिसको भी मॉनेटरी में मेजर किया जा सकता है लॉस को, उस सब चीजों का इंश्योरेंस अब किया जा सकता है, तो हम उसको अदर इंश्योरेंस में कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन हमारे सिलेबस में क्या है, मैराइन, हेल्थ और फायर, बस, तो हम इन्हीं को डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो आ जाइए हम स्टार्ट करते हैं मैराइन इंश्योरेंस। ये मैराइन इंश्योरेंस है क्या? मैराइन हम कहते हैं समुद्र के लिए, शिप, शिप का इंश्योरेंस। मैराइन इंश्योरेंस किसका है? शिप का इंश्योरेंस, शिप और हल। यानी कि जब शिप का इंश्योरेंस होता है, किसका इंश्योरेंस होता है? शिप का, तो वो हम कहते हैं, यानी शिप अगर डूब गया तो शिप का क्लेम मिल जाएगा। एक है कार्गो, क्या है कार्गो? उसके अंदर रखे हुए सामान का इंश्योरेंस, शिप का इंश्योरेंस, शिप के अंदर रखे हुए सामान का इंश्योरेंस, और इसके बाद है फ्रेट का इंश्योरेंस, यानी कि जो गुड्स आप पहुंचा रहे हैं उसका फ्रेट भी आपको मिलेगा। यानी सामने वाली पार्टी मना कर देगी तो इंश्योरेंस कंपनी देगी। यदि आपको फ्रेट का लॉस होता है तो उस फ्रेट को इंश्योरेंस कंपनी देगी। तो तीन टाइप का इंश्योरेंस हो गया, यानी कि शिप का इंश्योरेंस, भाई जिस चीज में आप गुड्स ले जा रहे हैं, अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेंगे तो आपको ऐसा लगता है कि किस चीज से करेंगे? शिप से करेंगे, तो शिप का इंश्योरेंस। शिप कोई छोटी मोटी कीमत का नहीं होता है बेटा, बहुत बड़ा बहुत बड़ा शिप होता है। अब आप समझिए, कंटेनर तो देखे होंगे आपने, कितने बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, और ऐसे ऐसे 200 200 400 400 कंटेनर एक शिप में आ जाते हैं। तो सोचिए कि शिप कितना बड़ा होता होगा, समझ रहे ना? टाइटैनिक मूवी देखी होगी, देखा होगा कितना बड़ा शिप था वो, तो लोग घूम रहे थे उसमें, ठीक है ना। ये नहीं कि मंजिलें भी हैं, फ्लोर्स भी हैं, तो कार्गो के बहुत बड़े बड़े शिप होते हैं, तो ऑब्वियसली उनकी कॉस्ट भी बहुत ज्यादा होती है, सौ सौ करोड़, दो सौ दो सौ करोड़, ऐसे नहीं कह रहा हूं दो सौ करोड़, तीन सौ, पांच पांच सौ करोड़ तक के जो शिप होते हैं, उससे महंगे भी हो सकते हैं। मेरी तो इमेज वहां तक जा रही है इसलिए मैंने आपको शिप को बताया। तो पांच पांच सौ करोड़ रुपए का शिप है, तो ऑब्वियसली इंश्योरेंस की रिक्वायरमेंट है। भाई समुद्र में उतारा, डूब गया तो, तो जिसने कंपनी ने खरीदा है इंश्योरेंस, मतलब बिना इंश्योरेंस के, वो तो बर्बाद हो जाएगा।
क्या हो जाएगा वो? बर्बाद हो जाएगा। तो अब इसे समझेंगे हम, एक कार्गो हो गया जो उसके अंदर रखा हुआ गुड्स है। अब आप समझिए कि 200-250 कंटेनर हैं, अब कंटेनर में गुड्स है या नहीं है, कितना बड़ा है, जितने बड़ी शिप की कीमत है उतने गुड्स की भी कीमत है। और एक है फ्रेट। अब इतने बड़े सिस्टम को लेकर आप जा रहे हैं, इतने बड़े सिस्टम में आप इन्वॉल्व हैं, तो उसका जो फ्रेट है वो भी एक बहुत बड़ा इशू है। तो फ्रेट का इंश्योरेंस, तो मैराइन समझा रहा था मैं आपको, समुद्र में किस किस चीज का इंश्योरेंस करा सकते हैं, तो ये वो इंश्योरेंस है। अब मैराइन का इंश्योरेंस में जैसे मैंने बाकी लाइफ इंश्योरेंस समझाया था, बाकी सब चीजें समझाई थी, तो सारी चीजें जो इंश्योरेंस का कंसेप्ट है वो सेम होती है। इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए, बिल्कुल भी इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। जैसे लाइफ इंश्योरेंस में हमने क्या चीज पढ़ी थी, लाइफ इंश्योरेंस में हमने कहा था कि ये insurance indemnity, contract of indemnity नहीं है, लेकिन ये सब कॉन्ट्रैक्ट मतलब ये सब इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी है। फायर भी है और मेराइन भी है, फायर भी है और मेराइन भी है। फिर हेल्थ व्यक्ति से रिलेटेड है, तो इसलिए यहां पर भी हम पूरी तरह से उसको 100% नहीं कह सकते, लेकिन यूज कर सकते हैं। तो मेराइन में क्या है, इसमें एक यूज है कॉजेज, कॉजा प्रॉक्सिमा, ये आपको ध्यान देना होगा। कॉजा प्रॉक्सिम, प्रॉक्सिमा का मतलब है कि आपने जिस चीज के लिए इंश्योरेंस लिया है लॉस उसी चीज का होना चाहिए, ये आपको ध्यान देना। ये कॉज प्रॉक्सिमा हमारे फायर में भी लागू होता है कि यदि आपने पॉलिसी को लिया ही फायर का है तो लॉस फायर होने से ही होगा, तो ही क्लेम देंगे हम। ऐसे ही आपने लिया शिप, मतलब आपने लिया है मैराइन इंश्योरेंस, मैराइन का मतलब समुद्र यानी पानी का इंश्योरेंस हो गया। इससे पिछली वीडियो अगर आप देखेंगे तो वहां मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था कि समुद्र में मैंने अपने गुड्स के इंश्योरेंस कराया हुआ है। अब अगर गुड्स के, गुड्स को मैंने इंश्योरेंस कराया हुआ है पानी से, भाई समुद्र का पानी से ही रिस्क होता है, अब उसे चूहों ने काट दिया, कंपनी क्लेम नहीं देगी, कंपनी क्लेम नहीं देगी। एग्जाम्पल दिया था मैंने कि यदि शिप को काट दिया और शिप में पानी आ गया जिसके कारण वो सामान बेकार हो गया, तो कंपनी देगी क्लेम, देना पड़ेगा, क्योंकि क्लेम किस चीज का था, पानी का था, तो पानी तो आया, चाहे वो कॉजेज चूहे ही क्यों ना हो, लेकिन वो रिलेटेड टू वाटर है, तो वो हमारे पास ध्यान देना कॉजेज नहीं है, कॉजा, ये लास्ट में ए, ए है, C, C A S U S A, A word है प्रॉक्सिमा, ठीक है। तो मैराइन में बाकी सारे कंसेप्ट वही हैं जो हमने पहले पढ़े हुए हैं, वही सारे एलिमेंट्स हम इस फायर में पढ़ेंगे, हेल्थ में पढ़ेंगे, तो जनरल जो कंसेप्ट है वो सब में सेम है। तो कुछ चीजों का ध्यान देना है कि मैराइन में कॉजेज ऑफ प्रॉक्सिमा लागू होगा, हायर फायर में भी लागू हो जाता है। दूसरा आइडेमिनिटी वाला है, इसमें भी आइडेमिनिटी, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी इसमें भी लगता है और फायर में भी लगता है, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट, ठीक है।
हेल्थ, अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस की बात करते हैं तो हेल्थ इंश्योरेंस है क्या, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या कंसेप्ट है, क्या चल रहा है। ये पहले जमाने का इंश्योरेंस नहीं है, ये बहुत ही लेटेस्ट है, एटीज के जमाने का है। एटीज के आसपास ही ये इंश्योरेंस बहुत ज्यादा डेवलप हुआ, यानी कि हेल्थ के इश्यूज हुए। जैसे कि पहले जमाने में अगर आप देखेंगे पुराना सिस्टम, हमारी इंडिया का ही सिस्टम को कंपेयर कराता हूं, तो हमारे यहाँ सारा गवर्नमेंट सिस्टम होता था, सारे हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते थे। अब सारे हॉस्पिटल गवर्नमेंट के ही हैं तो प्रॉब्लम है ही नहीं, सारा इलाज वहीं होगा। लेकिन अगर आपको क्या नाम है हेल्थ के सेक्टर में डेवलप होना है, सैनिटेशन सेक्टर आपका डेवलप हो, तो सिस्टम में दिक्कत भी तो कितनी थी, तो प्राइवेट सेक्टर डेवलप होगा। अब प्राइवेट सेक्टर डेवलप होगा तो खर्चा डेवलप होगा, खर्चा डेवलप होगा तो इंसान के लिए फिर वही प्रॉब्लम आ गई कि भाई सिस्टम तो आ गया हेल्थ केयर का, लेकिन पैसे कहां हैं? तो इंश्योरेंस, इंश्योरेंस हेल्प कर देगा। तो इसे हम कहते हैं मेडिक्लेम। क्या कहते हैं? मेडिक्लेम। तो तीन तरह से क्लेम दिलवाता है आपको। क्लेम मतलब कि अगर आप बीमार पड़ जाते हैं तो तीन तरीके से क्लेम दे सकता है कि एक तो है क्लेम, यानी कि आपको जो मेरे क्लेम दो तरीके, सॉरी, एक कैशलेस और एक रिम्बर्समेंट। तो कैशलेस यानी कि आप बीमार हैं, आप हॉस्पिटल में जाइए, आपका इलाज होगा और एक भी पैसा आपको पे नहीं करना है, आपकी तरफ से कंपनी उस बिल को पे करेगी, तो उसे हम कहते हैं कैशलेस क्लेम। सबसे ज्यादा आज मेडिक्लेम में जो पॉपुलर क्लेम है वो कैशलेस ही है। दूसरा होता है रिम्बर्समेंट, यानी पहले आप अपना इलाज करा लीजिए, उसका बिल बना लीजिए एंड आफ्टर दैट कंपनी आपके उस बिल को रिम्बर्स कर देगी। रिम्बर्स समझते ना, आप पे करेंगे लेकिन आफ्टर दैट आप क्लेम फाइल करेंगे कंपनी पे और कंपनी उतने पैसे आपको दे देगी, तो उसे हम कहते हैं रिम्बर्समेंट। तो ध्यान देना कैशलेस और रिम्बर्समेंट। तो लोगों को भी सबसे ज्यादा पसंद आता है कैशलेस। भाई लोगों को भी क्या पसंद आता है? कैशलेस पसंद आता है कि भी आसानी से, हमें क्या मतलब देखेंगे। तो इसमें जनरली हॉस्पिटल्स की बहुत मौज आती है, हॉस्पिटल्स बहुत अच्छे बिल बनाते हैं कैशलेस में। तो ये क्लेम की बात करते हैं। टाइप्स कितने तरीके से इंश्योरेंस पॉलिसी ली जा सकती है, जनरली सब लोग जानते हैं, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस आज एक बहुत ज्यादा पॉपुलर कंसेप्ट है। भाई एक इंडिविजुअल, मैंने अपना हेल्थ हेल्थ इंश्योरेंस ले लिया, अपनी पूरी फैमिली का ले लिया, एक तरह तो ये होता है। एक होता है unit link health insurance plan. तो unit link health insurance plan क्या है? Unit link health insurance plan है कि आपका मेडिकल तो होगा ही होगा, आपसे कुछ एक्स्ट्रा पैसा ले रही है कंपनी और वो पैसा आपके अकाउंट में डिपॉजिट होता जा रहा है, जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस में होता है, और एक पर्टिकुलर टाइम बाद आपको ये पैसा एज ए इन्वेस्ट आपको वापस मिल जाएगा। तो इसलिए कहते हैं unit linked insurance plan, unit linked insurance plan. Family floater और इंडिविजुअल, अकेला ले रहा हूं अपने लिए, फैमिली के, पूरी फैमिली के, तो फैमिली फ्लोटर कहते हैं इसको जनरली। ये इंडिविजुअल, फैमिली फ्लोटर और यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान। अब इन सब पर देखिए जो मैंने आपको बताया, जो मैंने आपको बताया। अब इसमें कॉजेज प्रॉक्सिमा का तो कोई कंसेप्ट है नहीं, तो हर एक के अपने अपने एलिमेंट्स हैं, जनरली सबके एलिमेंट सेम है। तो एक तो मैंने आइडेमिनिटी वाला बताया था, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी भाई लाइफ में नहीं होता, बाकी सब में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी आपका लगता है, क्योंकि आइडेमिनिटी का प्योर कॉन्ट्रैक्ट है ये, क्योंकि ये लाइफ से रिलेटेड नहीं है। जहाँ लाइफ जुड़ जाएगी, जहाँ इंसान जुड़ जाएगा, तो वहाँ पर तो जो आइडेमिनिटी कॉन्ट्रैक्ट है वो नहीं होगा, बाकी सब में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी होगा। कॉज प्रॉक्सिमा इसमें भी हेल्प होता है, इसमें भी फायर और मैराइन में कॉज ऑफ प्रॉक्सिमा का जो कंसेप्ट है वो अप्लाई होगा आपका। समझ में आ रही बात? तो लाइफ का तो अलग हो गया, तो लाइफ ह्यूमन बींग से रिलेटेड हो गया और बाकी सब चीजें ह्यूमन बींग से नहीं है। लेकिन जो हेल्थ है ये फिर ह्यूमन बींग्स का है, लेकिन है ये जनरल इंश्योरेंस का ही पार्ट। किसका पार्ट है? जनरल इंश्योरेंस का। तो इसको आपको समझना है। तो आपको मेराइन समझ में आ गया, आपको हेल्थ समझ में आ गया, और एक ये फायर, फायर में कुछ स्पेशल नहीं लेना है, यानी कि वही सारे एलिमेंट्स जो हम पढ़ रहे थे वो सब हो जाएँगे। यानी फायर में बस जो एक खास बात है, फायर में जो एक खास बात है, जो इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, इंश्योरेबल इंटरेस्ट जब हमने लाइफ को लिया था तो वहाँ था इंश्योरेबल इंटरेस्ट, जिस समय आप ले रहे हैं पॉलिसी उस समय आपका होना चाहिए उसमें। लेकिन फायर में पॉलिसी लेते समय और क्लेम लेते समय दोनों ही समय आपका उसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं होगा तो फायर इंश्योरेंस क्लेम नहीं मिलेगा। आइडेमिनिटी का प्योर कॉन्ट्रैक्ट है ये। अगर हम इसको कंपेयर करेंगे तो बाकी सब चीजें सेम है भाई, इंश्योरेंस तो इंश्योरेंस है, सेक्टर सेम है, ठीक है। अब मैं आपको एक दो चीजें और बता देता हूं। एक मैंने आपको जैसे लाइफ के लाइफ से थोड़ा सा बाकी को कंपेयर करता हूं। एक होता है डबल इंश्योरेंस। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेते हैं teacher, what do you mean by the double insurance, क्योंकि हम तो इंश्योरेंस के टॉपिक को पढ़ रहे हैं। तो डबल इंश्योरेंस का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति एक ही चीज का इंश्योरेंस दो कंपनियों से ले लेता है, एक ही चीज का इंश्योरेंस दो कंपनियों से ले लेता है। तो इसका मैंने पिछली जो वीडियोस हैं उसमें मैंने एक एग्जांपल लेकर समझाने की कोशिश की थी, लेकिन मैं फिर भी आपको आज एक डबल इंश्योरेंस के नाम से एक मिनट और लेता हूं आपका। तो डबल इंश्योरेंस यानी कि लाइफ में मैंने दो कंपनियों से लिया हुआ है, ठीक है ना, एलआईसी से भी लिया हुआ है, बजाज वाले से भी लिया हुआ है, आईसीआईसीआई लंबार्ड से भी लिया हुआ है, बहुत ज्यादा लाइफ इंश्योरेंस लिया हुआ है, तो मुझे क्लेम सभी से मिलेगा। अब इसमें क्योंकि सबसे क्यों मिलेगा, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ आइडेमिनिटी नहीं है, इसमें किसी कंपनसेशन को कंसीडर नहीं किया जाएगा। जितने का सम एश्योर्ड इंश्योरेंस किया हुआ है सभी कंपनियों को अलग अलग सेपरेट सेपरेट देना है। जबकि इसके अलावा किसी भी इंश्योरेंस में, इसके अलावा यानी कि जनरल इंश्योरेंस में जैसे ही मैं आ जाऊँगा तो वहाँ पर डबल इंश्योरेंस आपको नहीं मिलेगा। यानी कि अगर मेरे गोडाउन में आग लग गई और मैंने ये पॉलिसी दो लोगों से ले रखी थी, दो लाख की इससे, दो लाख की इससे, ठीक है, और मेरा नुकसान हुआ डेढ़ लाख रुपए का, तो मैंने एक कंपनी से डेढ़ लाख रुपए का क्लेम ले लिया। अब अगर मैं चाहूँ तो दूसरी कंपनी से भी इंश्योरेंस क्लेम लेना चाहूँ तो नहीं मिलेगा।
वो क्लेम केवल इंश्योरेंस कंपनी को मिलेगा, क्योंकि वो उस क्लेम को डिवाइड करेंगे आपस में, क्योंकि लॉस केवल डेढ़ लाख रुपए का हुआ है, तो डेढ़ लाख रुपए तक का लॉस आप एक कंपनी से ले चुके हैं, अब वो कंपनी दूसरी कंपनी से भी उस लॉस को कम कंपनसेट करेगी, लेकिन आपको डबल क्लेम नहीं मिलेगा। तो डबल इंश्योरेंस के बारे में समझ लीजिए। हेल्थ में तो डबल क्या ट्रिपल करा लो, कितना ही करा लो, जितनी कंपनियों से कराओगे सबको अलग अलग देना पड़ेगा, लेकिन बाकी सब इंश्योरेंस केवल एक ही बार मिलेंगे आपको, ठीक है। एक होता है री इंश्योरेंस, ये भी एक बड़ा अच्छा सा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। री इंश्योरेंस इंपॉर्टेंट होता है, जैसे हम जब हम कभी एमकॉम के बच्चों को अकाउंटिंग पढ़ाते हैं तो वहां पर इंश्योरेंस चैप्टर है, न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल है, पूरा अकाउंटिंग सिस्टम होता है। और वहां पर जो सिस्टम होता है अकाउंटिंग का, आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा, आपने पढ़ा है डबल एंट्री सिस्टम, वहां होता है डबल अकाउंट सिस्टम, एंट्री नहीं डबल अकाउंट सिस्टम, बिल्कुल डिफरेंट कंसेप्ट है, ठीक है। तो मैं आप क्या समझा रहा हूं आपको, री इंश्योरेंस। री इंश्योरेंस होता है, जैसा अभी हमने शिप के इंश्योरेंस की बात कर रहे थे, आप सोचिए कि 500 करोड़ का एक शिप है, है ना, मेरी छोटी कंपनी है, मैंने शिप का इंश्योरेंस कर दिया, अब कर तो दिया, 500 करोड़ का मुझे इंश्योरेंस मिल गया, मैंने इंश्योरेंस कर दिया, अब कर तो दिया, लेकिन आपको क्या लगता है कि 500 करोड़ का अगर ये शिप डूब गया तो मेरी कंपनी डूब जानी है, क्योंकि मैं तो छोटी कंपनी हूं, मेरी कंपनी छोटी है। तो ऐसी छोटी छोटी कंपनियां भी बहुत सारी लगी हुई हैं जो इंश्योरेंस कर लेती हैं। अब इन्होंने इंश्योरेंस तो कर लिया, उन्हें इंश्योरेंस तो मिल गया, लेकिन रिस्क, इतना बड़ा रिस्क लेने की कैपेसिटी नहीं है, तो हम उस इंश्योरेंस को किसी बड़ी कंपनी को, मतलब जिस पहले वाले पर्सन ने, उसको हम क्या कहते हैं, इंश्योर्ड। इंश्योरर तो कंपनी होती है, इंश्योर्ड जिसने पॉलिसी ली है, तो जो इंश्योर्ड है उसने तो पहली कंपनी से पॉलिसी ले ली, उसका काम तो खत्म हो गया, उसका तो क्लेम पास होगा तो क्लेम नुकसान होगा तो उसे क्लेम मिलना ही मिलना है। लेकिन जो इंश्योर्ड है उसके लिए समस्या है, भाई इतना बड़ा क्लेम मैं नहीं दे सकता, तो मैंने उस इंश्योरेंस को किसी दूसरी और बड़ी कंपनी से करा लिया, ठीक है, आपसे लिया मैंने उस 500 करोड़ रुपए के लिए, ठीक है भाई 20 लाख रुपए का इंश्योरेंस था तो मैंने आपसे 20 लाख रुपए ले लिए इंश्योरेंस के। प्रीमियम होता है, बहुत बड़े बड़े प्रीमियम होते हैं मेरे बच्चा, तो 20 लाख रुपए का मैंने आपसे इंश्योरेंस प्रीमियम ले लिया एक साल का। अब मैंने उस इंश्योरेंस को री इंश्योर करा दिया, यानी अपना रिस्क उठाकर किसी और को दे दिया, ठीक है, लेकिन 15 लाख रुपए में 5 लाख बच गए मुझे, और अब रिस्क है उस बड़ी कंपनी का, यानी अगर कल शिप डूब जाता है तो 20 लाख रुपए इंश्योर्ड को तो पूरे मिलेंगे, लेकिन ये क्लेम फर्स्ट कंपनी की बजाय वो जो सेकंड कंपनी जिसे दिया गया था वो देगी, और जो पहली कंपनी थी उसको सीधा सीधा 5 लाख रुपए का फायदा होगा। मतलब कितनी भी अमाउंट हो सकती है, जस्ट एन एग्जाम्पल, मैंने एक एग्जाम्पल दिया। तो री इंश्योरेंस और डबल इंश्योरेंस ये भी आपकी समझ में आ गया। तो इंश्योरेंस कोई बहुत बड़ा सिस्टम नहीं है, ठीक है, लाइफ में एश्योरेंस है, बाकी सब में इंश्योरेंस है। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो बहुत जरूरी चीज़ है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल में बेल आइकॉन प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि नई नई वीडियो जो मैं रोज बना रहा हूं उसके नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेंगे जब आप बेल आइकॉन को प्रेस कर देंगे। तो इसलिए बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको लगातार मिलती रहे। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you.